पहला काम यहाँ मेडिकल कॉलेज की स्थापना, यहाँ पटरी है लेकिन रेल नहीं है, उसके लिए भी पुरजोर आवाज़ उठाने का काम करेंगे। औद्योगिक क्षेत्र की स्थापना, लोगों को स्वरोजगार से जोड़ने का काम करेंगे।
सवाल और है, लोग पूछता है कि एमएलसी का टिकट कितना रुपया मिलता है?
ऐसा नहीं है, देख
बहुत, अरे हमको पूरा गोपालगंज परेशान किया, बोला दिलीप जी से पूछबे करना कि कितना पैसा दिए हैं।
देखिए ये सब अफवाह की बातें हैं, बहुत लोग अफवाह भी उड़ाता है, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है। अभी यहाँ सरकार की उदासीनता के कारण कुछ जो ये आपके स्टूडेंट्स हैं वो तीन तीन साल, चार चार साल, पाँच पाँच साल तक में स्नातक नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
इतना सेशन लेट चल रहा है, इसके लिए भी हम लोग आवाज़ उठाने का काम करेंगे।
हम्म। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई बिजनेसमैन आता है राजनीति में, अगर उसका नियत वियत साफ हो तो वो विकास करेंगे। एमएलसी का चुनाव, बिहार में नेताओं की सरगर्मियां, ये ठंड और उसके बाद वो 24 सीटों पर चुनाव आज का बिहार का सबसे बड़ा मुद्दा है। कई क्षेत्र में प्रत्याशी लोग जा रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं। कई क्षेत्र में ये कंफर्मेशन मिल चुका है कि आप प्रत्याशी होंगे। और अभी हम बैठे हैं गोपालगंज में। गोपालगंज के दिलीप सिंह, वही दिलीप सिंह जिनके बारे में हमने आपको बताया था कि कई सौ किसानों को इन्होंने रोजगार दिया, वही दिलीप सिंह जिनका हरिओम फीड्स चलता है और जिसके माध्यम से इन्होंने एक ऐसा सपना देखा है कि बिहार के एग्रीकल्चर सिस्टम को वो सिस्टमैटिक वे में लाएंगे। और वही दिलीप सिंह जिनको लेकर हमने एक खबर चलाई थी कि साहब एक अस्पताल का निर्माण करवा रहे हैं जो निःशुल्क सेवा देगा। अब इसके बाद खबर ये आई है कि दिलीप साहब RJD के टिकट से एमएलसी का चुनाव लड़ रहे हैं और कल ये औपचारिक घोषणा गोपालगंज जिले में हो गई है कि साहब का टिकट कंफर्म है। तो पहले तो बहुत बहुत बधाई आपको।
आपको भी बहुत बहुत शुभकामना और बधाई, धन्यवाद आपका।
एक बात बताइए, हम पिछली बार आपके पास आए थे तो हम एक बिजनेसमैन दिलीप सिंह से मिले थे जो कह रहे थे हमको कि हमको किसानों के लिए बहुत कुछ करना है, हमको अस्पताल खोलना है। इस बार हम दिलीप जी से मिलने आए तो चर्चा है पूरे गोपालगंज में, कल घोषणा हो गई है कि दिलीप जी एमएलसी बन जाएंगे अब।
देखिए बहुत तरीका से समाज का जो है सेवा किया जाता है। अभी हम लोगों ने कृषि और पशुपालन और मुर्गी पालन के क्षेत्र में बहुत लोगों को रोज़गार दिए, स्वरोजगार से जोड़े हैं। अभी हम लोगों का उद्देश्य है कि जितने भी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधि हैं, अभी पूर्व में जितने भी जनप्रतिनिधि जीते हुए हैं, उनको मान सम्मान नहीं मिल पाया था और वो लोग अपने आप को उपेक्षित महसूस करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
चूँकि इस कड़ी में हमारी माता जी भी विगत दस सालों से उप प्रमुख हैं और पाँच साल तक मेरे पिताजी भी रहे हुए हैं। तो हम लोगों ने एक महसूस किया कि जो हमारे द्वारा चुने हुए जनप्रतिनिधि जीत कर जा रहे थे, वो पंचायत प्रतिनिधियों को उपेक्षित कर रहे थे। तो ख्याल आया कि क्यों ना हम लोग इस क्षेत्र में भी आगे बढ़कर और जो भी युवा हैं, जो भी नवनिर्वाचित युवा जीते हुए हैं, उनको हर सुख दुख में और उनके मान सम्मान की लड़ाई लड़ी जाए और उनका जो भी अधिकार है उसको दिलाने के लिए हम लोग सदन में इस मुद्दे को उठाने का काम करेंगे।
दिलीप जी, पुराना बात बहुत लोग पूछता है कि ये नेता ये किया, लेकिन ये नेता ये किया, हमको उससे मतलब नहीं, हमको इस बात से मतलब है ना कि मान लीजिए दिलीप जी आप जीत जाते हैं और आप एमएलसी बन गए, तो दिलीप जी के पास क्या प्लान है, किस बात पे आप वोट मांगने जाएंगे, उन प्रतिनिधियों को कहेंगे कि आप मेरे पक्ष में आइए, क्या बोलेंगे आप उनको?
सबसे पहले देखिए, हम लोग गोपालगंज जिला जो है वो औद्योगिक क्षेत्र में भी पिछड़ा हुआ है, तो हम लोग सदन में इस मुद्दे को भी उठाएंगे। अभी देखिए यहाँ उद्योग नाम मात्र का है, चूँकि यहाँ औद्योगिक क्षेत्र ही नहीं है, सरकार द्वारा इसको उपेक्षित किया गया है, इसको भी हम लोग सदन में उठाने का काम करेंगे और प्रयास करेंगे कि यहाँ औद्योगिक विकास हो। औद्योगिक विकास होने से यहाँ पे जो भी युवा हैं, बेरोजगार हैं, उनको रोज़गार मिलेगा, स्वरोजगार से भी जुड़ेंगे और रोज़गार भी मिलेगा। और यहाँ जो भी जीते हुए जनप्रतिनिधि हैं उनके मान सम्मान सुख दुख में हम लोग हमेशा के भागीदार बन के रहेंगे। और जो भी जनप्रतिनिधि हैं या जो भी लोग हैं, हम लोगों से जितना भी बन सकता है हम लोग सहयोग करने का प्रयास करेंगे। और चौबीस इंटू सेवन, चौबीसों घंटा सातों दिन अगर ज़रूरत पड़ेगा, कहीं से आवाज़ आएगा तो हम उसके लिए तत्पर रहेंगे।
एक बिजनेसमैन हमेशा फ़ायदे का काम करता है, बिजनेस करता है तो देखता है कि उसमें फ़ायदा है कि नहीं। तो अब जब आप ये पॉलिटिक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है आपका पारिवारिक पहले से रहा है, तो दिलीप सिंह कैसे काम करेंगे? बिजनेस देखेंगे, राजनीति देखेंगे, समाज देखेंगे?
देखिए, आज हम लोग इस मुकाम पर हैं कि व्यापार बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और व्यापार के माध्यम से भी हम लोग समाज सेवा का कार्य कर रहे हैं। इसी कड़ी में हमारा, हम लोग अस्पताल का भी निर्माण करवा रहे हैं।
कितना बड़ा अस्पताल है, कितने बेड का है, थोड़ा बताइए ना।
सौ बेड का अस्पताल है, वो भी पूर्ण, पूर्णतः निःशुल्क है, पूर्णतः निःशुल्क है।
हम्म। पूर्णतः निःशुल्क रहेगा,
और वो भी सबसे बड़ी बात है कि गोपालगंज में उस तरीके का कोई अस्पताल नहीं है।
वैसा hi tech
Hitech technology, multi speciality, उसमें सारी व्यवस्थाएं रहेंगी, एक्सरे से लेके अल्ट्रासाउंड से लेके जो भी चीज़ है, पैथोलॉजी से लेके जो भी है, सौ बेड का अस्पताल है। उसमें जो भी लोग जाएंगे उनका निःशुल्क उपचार किया जाएगा। अगर जो सुविधाएं हमारे यहाँ नहीं हैं उसके लिए भी हम लोग बाहर से डॉक्टर बुलाकर।
हम्म, पैच कोई बात नहीं। हम्म।
हाँ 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 बोलिए, हाँ।
तो हम लोग एंबुलेंस सेवा भी हमारा पूर्व से चलते आ रहा है, जो भी असहाय लोग हैं या ज़रूरतमंद लोग हैं उनके लिए एंबुलेंस सेवा पहले से भी कार्यरत है। और आगे भी जो भी अगर जो सुविधाएँ हमारे यहाँ नहीं होगी, हमारे कुछ मित्र हैं, हमारे कुछ मित्र के परिचित हैं, रिश्तेदार हैं, वो लोग बाहर में दिल्ली और आपका लखनऊ, चेन्नई वगैरह में डॉक्टर हैं, उन लोगों से भी वार्ता हुई है, वो लोग भी आकर यहाँ दो चार दिन तक कोई क्रिटिकल केस होगा तो वो भी वो लोग देखेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि जो केस हम लोग हैंडल नहीं कर पाएंगे उसको एम्बुलेंस के द्वारा गोरखपुर पटना तक हम लोग भेजने का, वो भी निःशुल्क है, टोटल निःशुल्क।
वो भी निःशुल्क रहेगा। दिलीप जी अब गोपालगंज पे आ जाइए। पहला सिंपल सवाल, सारा युवा चिल्ला रहा है कि हमको यूनिवर्सिटी चाहिए, गोपालगंज का कोई नेता नहीं है जो खड़ा होकर बोल रहा है कि हम इस पे समर्थन करते हैं। दिलीप जी क्या बोलेंगे इस पर?
देखिए, हम लोग जो भी करेंगे यहाँ पे मेडिकल कॉलेज के लिए भी अगर लड़ाई लड़ना होगा उसकी भी लड़ाई हम लोग लड़ेंगे और प्रयास करेंगे यहाँ मेडिकल कॉलेज की स्थापना हो, यूनिवर्सिटी की स्थापना हो। अभी यहाँ सरकार की उदासीनता के कारण कुछ जो ये आपके स्टूडेंट्स हैं वो तीन तीन साल, चार चार साल, पाँच पाँच साल तक में स्नातक नहीं कर पा रहे हैं, इतना सेशन लेट चल रहा है, इसके लिए भी हम लोग आवाज़ उठाने का काम करेंगे।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए पुरजोर तरीके से हम आवाज़ उठाएंगे और मेरा दो ही मुद्दा रहेगा, मेडिकल कॉलेज की स्थापना करवाएंगे, इसके लिए जो भी हमारा एफर्ट होगा उसको लगाएंगे और औद्योगिक क्षेत्र की स्थापना कराएंगे, यहाँ के युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार से जोड़ने के लिए और आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में काम करेंगे।
एक आदमी हमको पूछा, आपका फोटो देखा तेजस्वी जी के साथ, बोला पूछना क्या बात हुआ,
देखिए, औपचारिक मुलाकात थी, ते, तेजस्वी जी युवा हैं, उनका नया सोच है, नया जोश है, तो मेरे समझ से युवाओं को आगे आना चाहिए।
कुछ तो हुआ होगा ना। हाँ।
और देखिए सबसे बड़ी चीज़ है कि अगर अच्छे लोग नहीं आएंगे, कुछ लोग नहीं आएंगे और युवा नहीं आएगा तो एक समय आएगा कि नेता विहीन हो जाएगा देश और हमारा प्रदेश नेता विहीन हो जाएगा।
हम्म।
तो युवाओं को आना चाहिए, युवाओं के आने का स्वागत करते हैं। अभी आप देखिएगा त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जो भी प्रतिनिधि जीते हैं लगभग
पुराने वाले हार गए हैं, नए लोगों को चुना गया है,
एट्टी परसेंट जो जीते हैं वो फोर्टी चालीस साल के आसपास के युवा जीते हुए हैं और वो लोग के अंदर एक ऊर्जा है, उमंग है और वो लोग नई ऊर्जा से विकास की पटकथा लिखेंगे और उसमें हम लोग भी सहभागी बनेंगे और हम लोग आने वाले समय में तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहेंगे।
नए हैं। करेक्ट, हाँ। हम्म।
और
एक एक सवाल और है, लोग पूछता है कि एमएलसी का टिकट कितना रुपया मिलता है?
ऐसा नहीं है, देख
बहुत, अरे हमको पूरा गोपालगंज परेशान किया, बोला दिलीप जी से पूछबे करना कि कितना पैसा दिए हैं।
देखिए ये सब अफवाह की बातें हैं, बहुत लोग अफवाह भी उड़ाता है। ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है कि जो भी टिकट का वितरण होता है। अब देखिएगा आप उत्तर प्रदेश में भी बहुत हम न्यूज़ को देख रहे थे, जिसका टिकट कट जाता है भाजपा में ही, भाजपा के ही बहुत लोग हैं, नाम नहीं बताएंगे, वो तो बोलते हैं कि सात करोड़ में बिक गया, नौ करोड़ में बिक गया।
जो रोने लगते हैं, बोलते हैं पैसा मिलने नहीं किया। हाँ।
तो ये सब कोरी अफवाह बात होती है। जो भी आला कमान होता है, ऊपर का जो मैनेजमेंट होता है, वो सब चीज़ देखते हुए छवि को देखता है, आपके ऊर्जा को देखता है, आपके एफर्ट्स को देखता है, आपके बैकग्राउंड्स को देखता है, आपका सामाजिक जो भी गतिविधियां हैं उसको देखता है, सारी चीज़ को देखते हुए वो टिकट देने का काम करता है।
आखिरी सवाल, हम पूरा गोपालगंज भी घूमेंगे, फिर आपसे एक बार और मिलेंगे। पांच काम अपनी उंगली पे गिनवा दीजिए, दिलीप सिंह इस मुद्दे पर जाके चुनाव में वोट मांगेंगे, प्रतिनिधि को कहेंगे कि हमको चुनिए। पांच काम।
देखिए, हम लोग बहुत पहले से हमारे परिवार का या हमारी जो भी संस्था है, हरिओम फीड्स प्राइवेट लिमिटेड है या फिर अभी एक हरिओम जन सेवा संस्थान है, निःशुल्क अस्पताल का निर्माण हो रहा है। इसके पहले भी आप देखिएगा क्षेत्र में पता करिएगा, हम लोग गरीब बच्चियों के शादी की व्यवस्था कराते हैं। जो भी मेधावी छात्र हैं, जो पढ़ने में और खर्चा करने में असमर्थ हैं, उनको भी हम लोग आर्थिक सहयोग देने का काम करते हैं। जो भी कमज़ोर लोग हैं, जो अपना इलाज नहीं करा सकते हैं, जो भी मदद होता है, अगर वो लोग हमारे पास आते हैं, वो उनका भी हम लोग मदद करते हैं। और अस्पताल तो बना ही रहे हैं, साथ ही साथ आप देखे होंगे हम लोग का धार्मिक कार्य भी होता है। इधर तो दो तीन सालों से कोरोना काल में हम लोगों का वो शिविर नहीं लग रहा है। हम लोगों का देवघर श्रावणी मेला में पैंतीस सैंतीस दिनों तक हम लोगों का शिविर लगता है, जिसमें खाना से लेके हरिओम कांवरिया सेवा शिविर करके है, तिलैया एक जगह है, वहाँ पे लगता है।
हम्म।
उसमें हमारे पिताजी लगातार पैंतीस दिनों तक रहते हैं, वहाँ बीस पच्चीस लोगों का टीम रहता है। कांवरियों की सेवा के लिए चौबीसों घंटा सेवा रहता है, नाश्ता, खाना, चाय, फलाहार, दवा, सोने का व्यवस्था, नहाने का व्यवस्था, मतलब सारी व्यवस्थाएं हम लोगों के द्वारा निःशुल्क दी जाती है। तो देखिए हम लोग सामाजिक क्षेत्र में भी बहुत कार्य करते हैं, पहले से भी कार्य करते आ रहे हैं और आने वाले समय में भी कार्य करेंगे।
चलो। हम्म।
सबसे मेरा पहला एक ही लक्ष्य है कि गोपालगंज में औद्योगिक क्षेत्र की स्थापना कराएंगे, लोगों को रोजगार और स्वरोजगार से जोड़ेंगे और यहाँ की बेरोजगारी दर को कम करेंगे और यहाँ के युवा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा और यहाँ की आमदनी को राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पे लाने का प्रयास करेंगे, खुशहाली लाएंगे। और यह तब संभव है जब लोग रोजगार और स्वरोजगार से जुड़ेंगे।
चलिए, दिलीप सिंह थे। अंत में मेरा एक टिप्पणी, एक कॉमेडियन है बहुत बड़े, उन्होंने कहा था कि अगर रतन टाटा और मुकेश अंबानी चुनाव लड़ेंगे तो इस देश में सिर्फ विकास का बात हो सकता है, क्योंकि रतन टाटा आकर नहीं बोलेंगे कि यहाँ पर ये धर्म लड़ रहा है या पर यहाँ पर ये मजहब खराब है या फिर यहाँ पर ये ढांचा बन जाना चाहिए। रतन टाटा तो कहेंगे कि यहाँ पर नैनो की फैक्ट्री लगनी चाहिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई बिजनेसमैन आता है राजनीति में, अगर उसका नियत वियत साफ हो तो वो विकास करेंगे। बहरहाल गोपालगंज में जो एमएलसी के चुनाव की लड़ाई है बहुत दिलचस्प है। भाजपा की तरफ से अभी तक हमको उम्मीदवार का जो संभावित नाम है वही मिल रहा है, घोषणा जैसा कुछ नहीं मिला है, लेकिन RJD की तरफ से यहाँ घोषणा कर दिया गया है। ये दिलीप सिंह थे। बाकी हम अभी घूमेंगे और फिर आपको आके बताएंगे कि आपके क्षेत्र में क्या दिक्कत है।
जरूर जरूर। आपका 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 स्वागत है, आप आइए।
चलिए, और जीतेंगे तो फिर फिर आपसे पूछेंगे।
और हम यही कहेंगे युवाओं को आ, मौका मिलना चाहिए और युवा बढ़ेगा, युवा जोश और नई तरोताज़ा होके नए ऊर्जा के साथ लगेगा, विकास होगा और यहाँ बेरोजगारी दूर होगी। और हम आशा करते हैं आप ज़रूर आइए और हम चाहेंगे कि जीतने के बाद आप प्रत्येक वर्ष आइए और यहाँ के विकास को देखिए, एक नई कीर्तिमान स्थापित करेंगे यहाँ के युवाओं के लिए, यहाँ के लोगों के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, मेरा नाम prashant rai है, ये दिलीप सिंह थे, एमएलसी के RJD के उम्मीदवार। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।